दोस्तों, theory of relativity बताता है कि किस तरीके से हम गति करते हैं तो हमारा समय भी चेंज हो जाता है, किस तरीके से हमारा साइज भी बदलाव आने लगते हैं। क्या ये सही है? क्या डेली लाइफ में इसे देखा जा सकता है? न्यूटन के सिद्धांत के अनुसार ये सब चीज़ें नहीं होती। मतलब कुल मिला के आप ये कह सकते हैं कि न्यूटन का सिद्धांत पर्टिकुलरली जो रियल लाइफ है उस पर आधारित है। लेकिन जो जो हम गति, बहुत ज़्यादा गति, ज़्यादा गति मतलब प्रकाश की गति से चलने लगते हैं, तब हम Time Machine में प्रवेश कर सकते हैं, ऐसा theory of relativity कहता है। बट क्या ये रियल एग्जाम्पल हमको कहीं दिखाई देते हैं? चलिए हम देखते हैं। देखिए, कोई भी चीज़ जब गतिशील रहेगी तो उसके समय में फ़र्क आएगा। कैसे? कहने का मतलब ये है, आप स्थिर हैं और साथ ही कोई दूसरी चीज़, कोई दूसरी वस्तु गतिशील है, तो उसके लिए मान लीजिए 10 यूनिट अगर समय बीता है तो आपके लिए हो सकता है वो एक्चुअल रहे जो 9.89 है। मतलब एक्चुअल आप खड़े हैं, स्थिर बॉडी है, तो आपके लिए समय 9.89, जबकि उसके लिए जो समय रहेगा वो आपका ज़्यादा बीतेगा। तो इस तरीके से ये डिफरेंस है। हालांकि मैं एक उदाहरण प्रस्तुत किया आप लोग के साथ, लेकिन क्या ये एक्चुअल एग्जाम्पल हमें दिखता है? जी हाँ, स्पेस में जब कोई सैटेलाइट भेजा जाता है तो हर साल उसके टाइम को एडजस्ट किया जा सकता है, क्योंकि उसका टाइम कुछ दूसरा रहता है। टाइम मेज़र करने का भी तरीका अलग है। सिंपल वाली क्लॉक की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, यहाँ एटॉमिक क्लॉक की हम बात कर रहे हैं। वहाँ पर जो घड़ी होती है उसका समय कुछ और बताता है, जबकि पृथ्वी में जो स्थिर बॉडी पे समय रहेगी वो कुछ और बताता है। उसका रीज़न है कि गति के साथ आपका समय भी चेंज होता है। लेकिन दोस्तों, ये डेली लाइफ में इतना कम होता है, इतना कम होता है कि हमें पता भी नहीं चलता। एक सेकेंड के लाखवें पॉइंट जो डेली लाइफ में हमें फ़र्क नहीं डालता। लेकिन स्पेस में जो सैटेलाइट घूम रहा है वो एटॉमिक क्लॉक पे बेस चल रहा है, उस वजह से उसके क्लॉक को एडजस्ट करना पड़ता है। तो ना जाने वो कितने सालों से सैटेलाइट वहाँ चारों तरफ घूम रहा है, इस वजह से उसके एटॉमिक क्लॉक को सेट किया जाता है। आशा करता हूँ दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। इस तरीके के इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।